हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए अभी सुबह का टाइम हो रहा था और बस मैं अभी लग गई हूँ अपने काम पर। और अभी दोनों बच्चे स्कूल गए हैं और अयांश भी उठ गया है, तो मैंने उसको टीवी वगैरह लगा दिया है और बहुत सारा काम मेरा हो चुका है और अभी थोड़े बहुत काम बाकी भी है। तो फ्रेंड्स देखिए अभी मुझे ये बेडशीट को निकालना था और मेरा उधर ना बहुत सारा सामान ना अयांश गिरा दिया था, जैसे कि थोड़ा सा सरक जाता है ना ये मैट्रेस, तो इसी वजह से वो जो गैप रहता है, तो अभी मैंने उसको ठीक कर दिया है। और थोड़ा बहुत वहाँ पे जो भी छोटी मोटी चीज़ें मैं रखती हूँ, जैसे कभी पेन हो गया या फिर रबड़ या फिर क्लिप रहता है, हमेशा सोने के वक्त ना मैं तकिया के नीचे रख देती तो वही सब खेल खेल में उधर बहुत सारी चीज़ें मुझे मिल गई थी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने मैट्रेस का ये कवर भी ठीक कर दिया है और जब बेडशीट चेंज करती हूँ तभी ठीक कर देती हूँ, क्योंकि ऐसे रोज़ तो होता नहीं है। अब मैं यहाँ पे दूसरा बेडशीट बिछा देती हूँ। और अभी मेरा बहुत सारा काम था सुबह का, और आज गर्मी लग रही थी हल्की फुल्की, वरना हमारे इधर बहुत ज़्यादा ठंड है, बहुत ज़्यादा। और ना बादल किया हुआ था, जैसे बादल से ढका रहता है ना उस टाइम हवा नहीं चलती है, तो इसी वजह से आज गर्मी लग रही थी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये बेडशीट को चेंज कर दिया है क्योंकि बहुत ज़्यादा पिंक वाला बेडशीट गंदा हो गया था। दो बार मैंने लगातार ही इसको बिछा दी थी और अभी मैंने ब्लू कलर का बिछा दिया क्योंकि वो लाइट कलर है, बहुत जल्दी गंदा होता है और पूरा एक हफ़्ता भी नहीं चलता है और फिर गंदा हो जाता है। लेकिन अभी आ, मेरा जो सारा टाइम यहीं पर ही हम लोग रहते थे और अभी ठंड भी हमारे इधर ना अच्छी खासी है, तो इसी वजह से देखिए ब्लैंकेट वगैरह जितना भी था हम लोग के पास, स्वेटर वगैरह, अभी अभी तक तो सब चीज़ हम लोग निकाल दिए हैं जितना भी है, क्योंकि अब न, यही दो महीने ठंड लगेगी, दिसंबर और जनवरी, और हल्का फुल्का नवंबर में भी तो लगता ही है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये नवंबर तो पूरा ख़त्म ही होने चला, हमारे इधर से दिवाली के बाद ही पूरी ठंड गिरने लगी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, वो वाला ना मैंने कर्टन इसी तरह जल्दबाजी में जब हम लोग शिफ्टिंग कर रहे थे तो मैंने ये ब्लू कलर का कर्टन वहाँ पे लगा दी थी। लेकिन ये जो विंडो का मैं लगा रही हूँ ना, ये विंडो का ही कर्टन है क्योंकि इसकी हाइट पाँच फीट है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस ये कर्टन जब मैंने लगाया ना, इससे काफ़ी अच्छी रोशनी आ रही थी और ये नेट वाला है तो इससे सनलाइट भी मुझे मिल रही थी और पर्दे भी मैंने लगा दिए थे, तो बहुत सही लग रहा था। बहुत ज़्यादा लाइट नहीं आ रही थी जो आँखों की चुभे। और जो ब्लू कलर का है वो जल्दबाजी <laughs> मैंने लगाया था और लगा ही रह गया इतने दिनों से। आ, मैं मेरा ना अभी बहुत सारा काम जो है वो ऐसी तरह मैं सेट कर रही हूँ, बहुत सारी चीज़ों को मैं ऐसे बदलते रहती हूँ जगह पे कि हाँ ये चीज़ें यहाँ पे ठीक लग रही है तो यहाँ, जैसे कि आप सबने पहले ही देखा था एक वीडियो में कि मैंने अलमारी का जगह भी चेंज कर दिया, क्योंकि वो जहाँ हम लोग सोते थे ना तो वो फ्रंट में मिरर ही आ जाता था और मुझे बिल्कुल भी वो अच्छा नहीं लगता था।
इसी वजह से फिर मैंने इस साइड कर दिया। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारी ऐसी बेडशीट वगैरह था, पर्दा वगैरह जो आ, मेरे ऐसे ही रखे हुए थे। तो मैंने सोच रही हूँ कि जो चीज़ें मुझे यूज नहीं हो रही है और जिसका मैं इस्तेमाल नहीं करती हूँ वो चीज़ें मैं रख देती हूँ। फिर यहाँ पे ना ज़्यादा बाहर निकाले कुछ फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि मैं जब से आई तब से इन चीज़ों का यूज नहीं हो रहा है। वो चीज़ें मैं अब अलमारी में रख दूँगी या फिर बेड में रख दूँगी, क्योंकि यहाँ का जो हुआ है ना मतलब सामान, जैसे कि अभी आप देख रहे हो मेरे कपड़े ऐसे ही बिखरे पड़े हैं, तो ये कपड़े अभी मैं ठीक करूँगी। अभी मैंने काफ़ी दिनों से ठीक नहीं किया है ना, और एक दो बार ना कपड़े खोलने के चक्कर में मेरे बच्चे भी गिरा दिए हैं, जबकि मैं अपने दोनों बच्चे का कपड़े वहाँ रखती हूँ दूसरे वाले रूम में। और इसी वजह से मैंने कहा कि अभी मैं पहले झाड़ू पोछा ये सब कर लेती हूँ, नहा धोआ के जब और मतलब थोड़ा फ्री टाइम मिलेगा तब मैं कर दूँगी। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, रात में ही लाके ये रखे हुए थे। ये हमारा चौकी है। अगर आप मेरे पुराने व्यूअर्स हैं ना तो आपको पता होगा ये जो चौकी ये मेरे मेरा ही है, मेरे घर पे ही रहता था बाहर वाले रूम में। जब मैंने नया बेड नहीं खरीदी थी तब ये वाला चौकी मेरे बाहर वाले रूम में रहता था। और ये इसके ऊपर का मैट्रेस भी है, सेम साइज का ही है, तो इसे मैंने रख दिया था। और आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आते थे कि ये चौकी गया कहाँ। तो फ्रेंड्स जो मेरी सारी चीज़ें वो मैंने अच्छे से रखी हुई है और मुझे पता था कि ये सारी चीज़ें कभी ना कभी मेरे काम आएगी, क्योंकि वो वहाँ पे दो ही रूम था तो वहाँ पे इतना ज़्यादा स्पेस नहीं रहता था, इसी वजह से मैंने ये कहीं और रखवा दी थी। और अभी ये बहुत ठीक है, बहुत दिनों से रखी हुई थी तो इसमें धूल वगैरह सब जमा हुआ था। रात में मैंने थोड़ा झाड़ा था, तो अभी इसको मैं थोड़ा सा गीले कपड़े से पोंछ देती हूँ और तुरंत सूख भी जाता है। और ये ना, ये लकड़ी का ये चौकी है तो आ, मतलब ख़राब होने का तो कोई वो ही नहीं है, तो इसी वजह से मैं इसको साफ़ करके और फिर मैं इसे बाहर वाला जो हमारा है ना, जहाँ मैंने सोफ़ा रखा है उस वाले रूम में मैं रखवाऊँगी। और इसको मतलब कि लाने का ये है मेरा मकसद कि मुझे यहाँ पे हो रही थी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत। जैसे कि बाहर वाला जहाँ हमने सोफ़ा वगैरह रखा है आ, उसे तो वैसे मैं लिविंग रूम बोलती, पर वो थोड़ा रूम के साइज़ का ही है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, पर वो एक रूम के साइज़ का है। तो वो क्या हुआ ना कि जब वहाँ पे सोफ़ा वगैरह रहता है और सोफ़ा में टीवी देखते देखते चाहे मतलब बैठे बैठे किसी को भी मन करता है ना कि थोड़ा सा लेट जाए, थक गए, तो मेरे साथ ये हमेशा होता था, क्योंकि मेरा बेडरूम जो है ना वो काफ़ी दूर पर है और अगर मैं अयांश को सुलाती हूँ तो बेडरूम में ले जाना पड़ता है, फिर मुझे वहाँ से आने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होता था।
और इसके आ जाने से ना मुझे इतनी ज़्यादा राहत मिली है। आ, मैं सच बताऊँ बहुत ज़्यादा। और इसे मैंने ही अपने हस्बैंड से बोला कि यहाँ पे ला दीजिए। क्योंकि ना मुझे यहाँ पे हो रहा था दिक्कत। और ना ये जो चौकी है इसको रखने इतना ही स्पेस है। अगर हम इससे कुछ बड़ा चीज़ रखेंगे तो उतना बड़ा भी वो रूम नहीं है कि हम इससे बड़ा कोई बेड वगैरह रखें और वो अच्छा भी नहीं लगता है। तो ये वाला जो चौकी है ना, ये एक तरह से बैठने के पर्पज़ से भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पहले भी जो हमारा बाहर वाला रूम में रहता था तो इसमें हम लोग लेट भी जाते थे। ख़ासकर अयांश की वजह से मैंने इसे मंगाया कि बार बार मुझे बेडरूम ना जाना पड़े और कोई भी आता है ना दरवाज़ा <laughs> खटखटाते तो मुझे दौड़ के आना पड़ता है, फिर जाना पड़ता है। मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। इसी वजह से ना अभी ये आ गया है तो अयांश को अगर सोना भी, लेटाना भी रहेगा तो मैं यहीं पर इसको सुला दूँगी और फिर बार बार मुझे दरवाज़ा खोलना और कोई ना कोई दिन भर आदित्य का ट्यूशन का टाइम आने का जाने का अलग अलग है। और ये जो है ना, ये वाला मेरा पुराना घर अगर आप देखे होंगे तो वो ना मेरे अलग है मतलब रोड से काफ़ी दूर पर मेरा घर था तो वो घर खुला भी रहता था। मुझे इतनी दिक्कत नहीं होती थी कि मुझे पता है कि बस मेरी फैमिली ही मेरे घर में आएँगे, वहाँ कोई अनजान आदमी नहीं आता था। पर ये रोड पर है, ये मतलब कि ऐसे रास्ते पर ही है तो हमेशा मुझे यहाँ का गेट बंद करके ही रखना पड़ता है क्योंकि आते जाते लोग पूरा घर का पूरा ही दिखता है। और जहाँ मेरा पुराना वाला घर था ना, वो रोड के बाद बहुत बड़ा सा प्लॉट था, फिर प्लॉट के बाद मेरा घर था तो वहाँ पे सिर्फ़ आदित्य आसी और मेरे हस्बैंड के अलावा बहुत कम इंसान ही मेरे द्वार तक आते थे। और यहाँ पे ना डायरेक्ट दिखता है तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होती है और इसी वजह से मुझे गेट हमेशा बंद करना पड़ता है। कोई आया तो बंद करो, गया तो <laughs> बंद करना पड़ता है। और इन लोग ट्यूशन से आते हैं, स्कूल से आते हैं तो मुझे ना कम से कम बहुत टाइम, कम से कम बीस बार तो मैं गेट बंद करना के लिए जाती हूँ और खोलने के लिए जाती हूँ। तो यहाँ पे एक रहेगा ना ऐसे चौकी टाइप का तो मैं दिन में अगर मुझे थोड़ा बहुत दोपहर में टाइम भी मिलता है ना तो मैं बेडरूम से आ, आना जाना मैं बहुत तरह से थक जाती हूँ और दिन भर का ऐसे ही भी हमारे पास बहुत काम रहता है, आप सभी को पता ही होगा। और देखिए अब मैं आपको ना जैसे कि चौकी मैंने यहाँ पे लगा दी थी और ये जो मैट्रेस था ये मेरे बेड में था तो इसे निकलवाएँ और अभी हो गया है शाम। अभी इवनिंग का टाइम पे मैं अभी मिल रही हूँ, दिन भर टाइम ही नहीं मिला मुझे और अब जाके मैं आप सभी से मिल रही हूँ। और ये मैं यहाँ पे मैट्रेस मेरे हस्बैंड लगा दिए थे, वो आए निकाले।
फिर मैंने यहाँ पे लगवाया, क्योंकि जो बेड है ना मेरे से खुलता ही नहीं है और ये सामान भी निकालना मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। फिर मैंने उनका आने का वेट किया और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने ये लगा दिया है। और अब मुझे यहाँ आने से ना जैसे टीवी देखते देखते भी कभी ऐसा मन होता है कि नहीं लेट कर देखेंगे या फिर बच्चे ही यहीं पर, तो मेरे लिए ना ये बहुत ज़्यादा सुविधा हो गया है। और अभी मुझे बहुत सारे कमेंट आएँगे कि मैंने ये चौकी यहाँ पर क्यों रख दिया है, अच्छा नहीं लग रहा है, पूरा लिविंग रूम का शो ख़राब हो गया या फिर कुछ भी सूट नहीं कर रहा है, या मुझे पता है काफ़ी सारे कमेंट आएँगे ही, लेकिन पता है फ्रेंड्स मैं जानती हूँ मुझे कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। अभी हम लोग के आए हुए एक महीने यहाँ पे हो गए हैं और मैं ना थक गई हूँ आना जाना, अपने मेरा बेडरूम भी दूर में है और गेट भी दूर में है। और अभी ये जब लग गया था ना तो अभी देखिए मैं आपको पूरा रूम दिखा रही हूँ। एक साइड तो सोफ़ा रह गया है हमारा और ये देखिए दोनों चेयर भी इस तरफ मैंने कर दिया है और उस तरफ ये अभी फ़िलहाल मुझे कुछ समझ में नहीं आया, फिर मैंने ये चौकी यहाँ पे रख दिया है और मुझे काफ़ी ज़्यादा आराम मिला क्योंकि अयांश को फिर मैं यहीं पे दिन में सुला देती हूँ और फिर वो ज़िद भी नहीं करता। मैं और मुझे थोड़ा बहुत टाइम मिलता है ना दिन में तो मैं भी यहीं पर आराम कर लेती हूँ और कोई भी अब आता जाता है तो आराम से मैं गेट खोल देती हूँ, उतना मुझे दौड़ना नहीं पड़ता है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स अभी मैं पर्दे वगैरह लगाऊंगी यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए साढ़े छः बज गया है तो मैं चल गई थी खाना बनाने के लिए। अब मैं वो मैंने सोचा कि अब मैं अगले दिन ही पर्दे वगैरह लगाऊंगी, वरना फिर खाना पीना बनाने में भी टाइम हो जाएगा और फिर अगला दिन स्कूल का भी दिन रहता है तो मुझे ना जल्दी उठना पड़ता है और इसी वजह से मैंने अभी पर्दों का झंझट नहीं किया है। और अभी जब मैं बैठ के यहाँ पे देख रही थी ना मुझे बहुत ज़्यादा तसल्ली मिल रही थी और इस चीज़ को लेकर, क्योंकि ना मुझे बहुत ज़्यादा आराम मिल गया था, मेरे लिए बहुत ठीक था ये, क्योंकि मुझे बहुत <laughs> दिक्कत हो रही थी। और कहते हैं ना अपनी सहूलियत के हिसाब से अपनी चीज़ों को एडजस्ट करना चाहिए। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स <laughs> मैं ना बैठ के भी देख रही थी, मैंने कहा अच्छा अब ठीक हो गया। टीवी देखने में भी ना अब मुझे सोफ़ा में मतलब कोई कोई लेट जाता था, बच्चे सोफ़े में ही लेट जाते थे, तो अभी जिसको लेटने का मन करेगा तो इस चौकी में आराम से लेट भी सकता है। और फ्रेंड्स आप सभी को कैसा लगा पता नहीं, अच्छा लगा हो कि नहीं, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मैं जो चाहती थी वो हो गया। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यहाँ पर मैं आप सभी को रंग बिरंगे लाइट दिखा रही थी क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। बाय।